Hiiii friends, आज हम आपके लिए लाए हैं muli ke parathe की रेसिपी, जो बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ दो मूली ली हैं, ये लगभग 400 से 500 ग्राम होंगी। इनको मैंने ऊपर से छील लिया है और साफ पानी से धो लिया है। अब इनको हम कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, ये कद्दूकस कर ली है मैंने। अब इसको हम एक तसलेनुमा बर्तन में डालेंगे। देखिए, और इसमें अब हम एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और नमक को खूब अच्छे से मूली में मिला लेंगे। अब हम इसको 25 से 30 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और जब तक आटा गूंद लेंगे। आटा हम वैसे ही गूंदेंगे जैसे नॉर्मली पराठों में हम गूंदते हैं। देखिए, 25 मिनट बाद देखेंगे कि जो मूली है उनने पानी छोड़ दिया है। अब इसका हम पानी निचोड़ेंगे, बिल्कुल टाइट हाथ से एकदम ऐसे दबा के, और सब मूली का ऐसे ही हम पानी निकाल लेंगे। देखिए, इसी तरह से हम सब पानी मूली में से निकाल लेंगे। ऐसे ही टाइट हाथों से हमें ऐसे निचोड़ना है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें। अब पानी को हम एक तरफ रख देंगे हटा के। और देखिए, मूली में से जो है वो पानी निकल गया है सारा। अब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तो दो मैंने यहाँ कटी हुई हरी मिर्च ली थी और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, उसको डाल देंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच हम नमक डालेंगे इसमें और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, गरम मसाला पाउडर, और इसको खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए, ये खूब अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए अब हम paratha बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, अब हम आटे की लोई को हाथों से गोल शेप देंगे पहले, ऐसे इस तरीके से। अब हम इसको बेलेंगे। तो बिल्कुल वैसे ही बेलेंगे जैसे हम रोटी बनाते हैं, सिंपल। बस इसको हमें थोड़ा मोटा बेलना है जिससे paratha जो है वो फटेगा नहीं। देखिए, अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। तो हमें ये थोड़ी भरनी है, ज़्यादा नहीं। और इस तरीके से हमें मोड़ते हुए इसको बंद कर देना है। देखिए, अब इस तरीके से हम इस पर सूखा आटा लगाएंगे और अब इसको हम बेलेंगे। इस तरीके से ही बेलना है हमें, थोड़ा आटा लगाते हुए।
देखिए, अब इसको हम गरम तवे पे डालेंगे। गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, ये एक तरफ से सिक गया है। अब इसमें हम ऑयल लगाएंगे। मैंने यहाँ मस्टर्ड ऑयल लिया है, यानी सरसों का तेल। आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। अब दूसरी तरफ भी हम ऑयल लगा देंगे और ऐसे ही हम पराठे को दोनों तरफ से खूब अच्छे से सेक लेंगे। देखिए, paratha जो है वो थोड़ा सिक चुका है। अभी हमें इसको और सेकना है और दोनों तरफ से हम खूब अच्छे से सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसको सेक लेंगे। paratha जो है वो हमारा देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है और इसी तरीके के हम सारे पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही कम समय में पराठे बनकर तैयार हो जाएंगे इस तरीके से। देखिए कितने बढ़िया muli ke parathe हमारे बनकर तैयार हुए हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं ये कम समय में। अगर आपको हमारी ये video पसंद आई हो तो like करें, share करें और comments करें और हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.